नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और आपके समक्ष इतिहास विषय का चौथा चैप्टर, जिसका नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज। विद्यार्थियों, इस चैप्टर पर मैं दो वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूँ, जिसके अंतर्गत मैंने इस चैप्टर के अधिकांश हिस्सों को समाहित करने का प्रयास किया है। अब विद्यार्थियों, जो छूटे हुए कुछ अंश हैं उसे इस वीडियो में मैं समाहित करने का प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं वन कानून और उनके प्रभाव। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि आदिवासियों का जीवन जो है वो जंगलों से जुड़ा होता है और जब वन कानून बने, जब आदिवासियों के लिए वन कानून बनाया गया तो उनके जीवन पर इसका भारी असर पड़ा। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि बहुत सारे इलाकों में आदिवासी समूह पशुओं का शिकार करके और वन्य उत्पादों को इकट्ठा करके अपना जीवन निर्वाह करते थे। इनके जो परिवार हैं जंगलों से कंदमूल, फल, रस्सी और वृक्षों की छालों के लिए जंगलों में घूमते रहते थे। और इनके पास जो उपकरण होता था वो क्या होता था? जाल होता था, लाठी होती थी और कुल्हाड़ी होती थी। जाल किस लिए बच्चों? जाल इसलिए कि मछली पकड़ी जाए। लाठी किस लिए? कि उससे किसी भी हिंसक जानवर को मारा जा सकता था और कुल्हाड़ी से पेड़ भी काटे जा सकते थे और हिंसक जानवरों का सामना भी किया जा सकता था। तो विद्यार्थियों, एक स्थान पर अधिकांश मामलों में टिक कर नहीं रहते थे और जंगलों में मिलने वाले मधु और कई तरह के जो वन उपज होते हैं उस पर भी इनकी निर्भरता होती थी। विद्यार्थियों, हम ये भी जानते हैं कि कुछ ऐसे आदिवासी समुदाय भी थे जो कि मूसलाधार वर्षा में भी अपने आप को बचाने के लिए पेड़ों से प्राप्त पत्तों से अपना घर बना लेते थे। तो उड़ीसा में एक ऐसा ही खोड़ समुदाय है जो कि ऐसा मकान बनाता था, ऐसा घर, ऐसी झोपड़ी बनाता था जिसमें सावन भादों के महीने के मूसलाधार वर्षा की पानी का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता था। तो आप सोच सकते हैं विद्यार्थियों कि जंगलों में रहने वाले जो हमारे आदिवासी भाई बंधु हैं वो कठिन जीवन जीने के बावजूद भी बहुत खुश रहते थे। वे जंगलों से मिले फल और कंदमूल खाते थे। खाना पकाने के लिए वे, वे साल, जिसको हम लोग सखुआ कहते हैं, या महुआ के बीजों का तेल का इस्तेमाल करते थे।
और इलाज के लिए ये लोग विद्यार्थियों बहुत सारी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करना जानते थे और उसको जंगलों से इकट्ठा करते थे। तो आज भी विद्यार्थियों यदि हम लोग उड़ीसा में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, इन क्षेत्रों के विभिन्न कस्बों में हम लोग जाएँगे तो देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे जड़ी बूटी बेचने वाले लोग, आदिवासी समुदाय के लोग आपको मिल जाएँगे और उससे जड़ी बूटियों की खरीद बिक्री भी लोग करते हैं और उससे वे ठीक भी हो जाते हैं। इसी तरह से विद्यार्थियों रंग के लिए वो लोग कुसुम और पलाश के फूलों की को प्रयोग में लाते थे और लेन देन के लिए वस्तुओं, वस्तु विनिमय का उन लोगों का प्रचलन था, यानी कि पैसा का कोई सिस्टम नहीं था। वो क्या करते थे कि सामान के बदले सामान की अदला बदली करते थे। तो एक तरह से देखा जाए तो जीवन उनका बहुत सरल था और उन पर किसी का कोई नियंत्रण भी नहीं था, लेकिन वे लोग आपस में अपना एक जो समाज था उसमें खूब नियंत्रित थे, है ना। और इसी तरह से विद्यार्थियों झारखंड में शिकारी और भोजन संग्रहकर्ता श्रेणी में एक बिरहोर जनजाति के लोग हैं। वो ठीक उसी तरह के लोग हैं जैसा कि हमने अभी आपको बताया उड़ीसा में खोड़ समुदाय, है ना। और एक कोरवा कोरवा भी हो होता है, बिरहोर और कोरवा। जो चीज़ें आसपास पैदा नहीं होती थी उन्हें हासिल करने के लिए आदिवासियों को खरीदनी पड़ती थी। इसकी वजह से वे कभी-कभी व्यापारियों और महाजनों पर भी आश्रित हो जाते थे। व्यापारी बेचने की चीज़ें लेकर आते थे और भारी कीमत पर चीज़ें बेचते थे। तो एक तरह से देखा जाए तो आदिवासी समुदाय जो है बहुत ही सरल जीवन व्यतीत कर रहा था। कुछ आदिवासी समुदाय के लोग विद्यार्थियों जानवर भी पालते थे। तो इस तरह से यदि देखा जाए तो आदिवासियों का जीवन जो है किसी न किसी रूप में, चाहे वो भारत का कोई भी क्षेत्र हो, चाहे वो उड़ीसा हो या छत्तीसगढ़ हो या झारखंड हो या पूर्वोत्तर के राज्य हो जैसे मेघालय हो, नागालैंड हो, मणिपुर हो, है ना, या कि मिजोरम हो, है ना, या भी हम लोग उत्तराखंड की बात करें या जम्मू कश्मीर की बात करें, लद्दाख की बात करें, हर जगह जो भी आदिवासी समुदाय के लोग हैं, या मध्य प्रदेश की हम बात करें, मध्य प्रदेश में भी आदिवासियों का एक बहुत बड़ा समूह है। बहुत सारी आदिवासी जनजातियाँ जो हैं वो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में निवास करती हैं, है ना। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि वन कानून जो बना तो इसका क्या प्रभाव पड़ा आदिवासियों पर। वन कानून और उनके प्रभाव आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, forest acts and its influences. इसमें क्या होता है विद्यार्थियों, अंग्रेजों ने सारे जंगलों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और जंगलों को राज्य की संपत्ति यानी कि स्टेट प्रॉपर्टी घोषित कर दिया।
और इतना ही नहीं विद्यार्थियों, कुछ जंगलों को आरक्षित वन यानी रिजर्व फॉरेस्ट बना दिया गया। ये रिजर्व फॉरेस्ट क्या होता है विद्यार्थियों? रिजर्व फॉरेस्ट का तो ये मतलब होता है कि उसमें प्रवेश तक निषेध है, यानी उसके अंदर आप जा नहीं सकते हो, उसके अंदर आप प्रवेश नहीं कर सकते हो। वहाँ के वन उपजों का उपयोग करना तो अलग दूर की बात है, आप उसमें प्रवेश तक नहीं कर सकते। तो जो जल, जंगल और ज़मीन आदिवासियों का खुद का था, उस पर कुछ कानून बनाकर अंग्रेजों ने क्या किया कि उससे आदिवासियों को एक तरह से वंचित कर दिया, है ना। तो इससे क्या हुआ, अंग्रेजों ने जो वन कानून बनाए उससे आदिवासियों का जो जीवन है वो बहुत ही दूभर हो गया, उनको कठिनाई होने लगी। तो आप देख सकते हैं वन कानून और उनके प्रभाव में, तो ये ऐसे जंगल थे जहाँ अंग्रेजों की जरूरतों के लिए इमारती लकड़ी पैदा होती थी। कौन जंगल? रिजर्व फॉरेस्ट, है ना। इन जंगलों में लोगों को स्वतंत्र रूप से घूमने, झूम खेती करने, फल इकट्ठा करने या पशुओं का शिकार करने की इजाज़त नहीं थी। विद्यार्थियों, जहाँ लालच होता है ना, वहाँ पे ज़रूर दूसरों को सताने की प्रवृत्ति आ जाती है। अंग्रेज़ों को रेल की लाइनों को बिछाने के लिए स्लीपर्स चाहिए थे। ना सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया के अन्य क्षेत्रों में भी जहाँ कहीं भी वो लोग रेल के स्लीपर बिछा रहे थे, वहाँ पे उनको अच्छी लकड़ी चाहिए थी। और ये अच्छी लकड़ी कहाँ मिल जाती थी? झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, यहाँ कठोर वन पाए जाते हैं, जिनकी लकड़ियाँ जो हैं वो काफ़ी उम्दा किस्म की होती है। तो इसको इन लोगों ने रिजर्व फॉरेस्ट तो बनाया, लेकिन खुद तो यूज कर ही रहे थे, खुद प्रयोग में ला ही रहे थे, और आदिवासियों को इसके उपयोग से उन लोगों ने क्या किया, वंचित कर दिया। ठीक है विद्यार्थियों, तो एक प्रकार से क्या हुआ, आदिवासियों का जो जीवन है वो दूभर होने लगा, क्योंकि फॉरेस्ट पर ही उन लोगों का जीवन निर्भर था, है ना। तो क्या वन कानूनों का विरोध भी हुआ? जी हाँ, विरोध हुआ। बहुत सारे आदिवासी समूहों ने औपनिवेशिक वन कानूनों का विरोध किया, यानी कि कॉलोनियल गवर्नमेंट ने जो कानून बनाए उसको, उसका आदिवासी समूहों ने विरोध किया। उन्होंने नए नियमों का पालन करने से इनकार कर दिया और उन्हीं तौर तरीकों से चलते रहे जिन्हें सरकार गैर कानूनी घोषित कर चुकी थी। समझ गए विद्यार्थियों? और कई बार तो आदिवासियों ने खुलेआम वन कानूनों को लेकर बगावत भी की, है ना। बगावत करना यानी विद्रोह करना।
ठीक है, तो एक तरह से यदि देखा जाए कि आदिवासियों ने क्या अंग्रेजों के बनाए नियम कानूनों को मान लिया, तो नहीं माना। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं विद्यार्थियों, 1906 में सोगाम संगमा द्वारा असम, मतलब उस समय असम राज्य था लेकिन अभी वो मेघालय क्षेत्र में आएगा, तो असम मेघालय में एक विद्रोह हुआ था जो बड़ा विद्रोह था। और उसी तरह से 1930 के दशक में, 1930, 31, 32, 33 इस आसपास में क्या हुआ था विद्यार्थियों, सेंट्रल प्रोविंस, जिसको उस समय बरार भी बोला जाता था, जो विशेष करके छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र है, वहाँ पे वन सत्याग्रह हुआ था। तो वन कानूनों का जबरदस्त आदिवासियों ने विरोध किया था, है ना। तो इस प्रकार से जहाँ तक हम लोगों ने इस वीडियो के माध्यम से यह समझने का प्रयास किया कि वन कानून सिर्फ बना देने से नहीं होता है, उसे मानने वाले यदि मानने को तैयार हों तभी ना। लेकिन विद्यार्थियों, अंग्रेजों ने बहुत कड़ाई से इसका पालन किया। बहुत सारे आदिवासियों को जेल की सज़ा भी भुगतनी पड़ी और आदिवासी समुदाय तकलीफ में पड़ गया था, है ना। तो इस वीडियो के माध्यम से विद्यार्थियों इतना ही। अगले वीडियो में जो कि हमारा प्रश्नोत्तर वीडियो है, तो उसमें इस चैप्टर के यदि कोई भी छूटे हुए अंश हैं तो प्रश्नोत्तर के क्रम में मैं उनको आपके समक्ष सविस्तार प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। आप चैप्टर से जुड़े रहें और टेक्स्ट बुक अवश्य पढ़ें। तो ठीक है विद्यार्थियों, वन कानूनों का जो प्रभाव है इसको आप ध्यान से पढ़िएगा और विशेष करके 1906 का जो सोगाम संगमा, यानी कि असम और मेघालय क्षेत्र में जो सोगाम संगमा द्वारा वन कानून का विरोध हुआ था और 1930 के दशक में मध्य प्रांत में जो सत्याग्रह हुआ था, वन सत्याग्रह, उसे आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो अभी आप विद्यार्थियों आठवीं कक्षा में हैं, आगे चलकर आपको आदिवासी समुदाय के बारे में और भारत के इतिहास में आदिवासी समुदाय की जो भूमिका है उसे आप बहुत कुछ समझने का, बेहतर समझने का आपको मौका मिलेगा। आप वर्तमान जो चीज़ें हैं उनको ध्यान से समझते जाइए। ऊपर की कक्षाओं में आप और भी जानकारी से परिपूर्ण होंगे। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।